आज में आपको इस वीडियो में हेरा फेरी 3 को लेकर अक्षर कुमार और कार्टिक आरियम की बीस कंफूसम के बारे में बताने वाले हैं तो फ्रेंट्स बॉली वोड में कुछ फिल्में ऐसी होती है जिनका नाम सुनते ही फैंस को उस मूवी का बिसबरिस से इंतजार होने लगता है ऐसी ही एक मूवी इन दिनों खूब चर्चा अकाविसे बनी हुई है ये मूवी कोई और नहीं बलकि कौमेडी जppers की हिट मूवी में से एक हेरा फेरी 3 है द्रासल इस मूवी को लेकर आया दिन कोई ना कोई नया अप्टर सुनने को मिलता रहता है ऐसे में अभ इस फिल्म को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है दरासल फिल्म को लेकर लगातार ऐसी खबरे सुने को मिल रही है कि फिल्म के काश्ट अभी तक फाइनल नहीं हो पाए है फिल्म के लीड एक्टर को लेकर अभी भी सस्पेंस बना हुआ है जहां कभी लीड अक्टर के लिए अक्षे कुमार का नाम फाइनल होता है तो कभी अक्षे कुमार को रिप्लेस कर कार्तिकारियन का नाम सामने आता है ऐसे में आप फैंस के बीच इसको लेकर काफी जादा कंफ्यूजन क्रियेट हो गया है वही हम आपको बताते चले तो आप फैंस के इसी कंफ्यूजन को फिल्म के डिरेक्टर अनिस पजबी ने दूर कर दिया है जहां डिरेक्टर ने फिल्म को लेकर एक बड़ा बयान दे दिया है दरासल एक मीडिया ग्रूप को दिये इंटर्विव में अनिस पजबी ने कहा अभी तक मैंने फिल्म साइन नहीं की है जब तक मैं फिल्म के लिए हां नहीं बोल देता तब तक कार्तिक आरण और अक्षे कुमार आउट चलता रहेगा वही हम आपको बताते चले तो हेरा फेरी 3 को लेकर एक रिपोर्ट ये भी सामने आई है कि ये फिल्म कार्तिक आरियन से पहले बॉलिवोड अक्टर वरूर धवन को आफर हुई थी लेकिन उन्होंने इस फिल्म को करने से मना कर दिया था जानकारे के लिए हम आपको बता दे तो अभी तक हेरा फेरी फिल्म के दो पार्ट आचके हैं दोनों पार्ट में अक्षे कुमार सुनील सर्टी और परेज रावल एहम रोल में नजर आये थे हम आपको बताते चले तो तीसरे पार्ट में भी ये सारे एक्टर नजर आ सकते हैं लेकिन हो सकता है कि इस फिल्म में कार्टिकारियन या फिर अक्षे कुमार हो सके हैं फिल्हाल मेकर्स की तरफ से अभी इस्टार कास्ट को लेकर फाइनल नहीं किया गया है और इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें मिलता है नेक्ष वीडियो में बाई बाई